नमस्कार, कोटपुतली एजुकेशन में आपका हर्दिक स्वागत है, बड़ी अपडेट सामने आ रही है, PTT 2023 की तरफ से, यहाँ पर थर्ड लिष्ट जारी कर दी गई है, PTT 2023 टू येर बीड वालों की, यह दियान रहे काफी समय से आप इंदजार कर रहे थे कोई नोटिस भी नहीं आ रहा था, अलग बरक्षा बंदन के बाद में कोई नोटिस यहाँ पर देखने को नहीं मिला, GGTV बांस बढ़ा की तरफ से, लेकिन फाइनली एक नोटिस यहाँ पर देखने को मिल रहा है, इसमें थर्ड लिष्ट के बारे में बात कही गई है, और लिष्ट जार करना इद्यान रखे कि आपको कौन सा कोलेज अलोट हुआ है, कोलेज अलोट जो हो जाएगा, उस पेज में ही आपको जो डोकुमेंट्स दिये हुए है, वो सारे ओनलाइन अप्लोड करने हैं द्यान रखे, ओनलाइन स्केन करवाने हैं वहाँ पर, और बाईस अजार जो जमा करवानी है, उसके अंतीम चिती है 14 सितंबर, उसके बाद में कोलेज रिपोर्टिंग की जो डेट है, वह 16 सितंबर तक दी गई है, जान रखे, पहले इमित्तर पर काम होगा, उसके बाद में आपको कोलेज रिपोर्टिंग करवानी होगी, काफी वीडियो बने हु और आपके डोकुमेंट्स भी लिखे होगे, उसके बाद में आपको कोलेज जाना, रिपोर्टिंग करवाने के लिए, और सारे डोकुमेंट्स जो भी हैं आपके पास में, जिसका भी इस कैटेगरी से नाम आया है ना, उसका सर्टिफिकेट जरूरी यह भिया नी, तो एड सितंबर होने वाली है, और यहाँ पर डोकुमेंट्स वेरिफिकेशन जो कोलेज रिपोर्टिंग होती है, उसके लिए सोड़ा सितंबर अंतिम जेती होने वाली है, अभी जो नोटिस आया है, इंतजार करेंगे बागी आने वाले समय में पवाड़ बगर का, अभी तब कुछ नहीं मिलती रहेंगी, जो नोटिस नहीं आ रहा है, उसके बारे मंद से कुछ भी चीज़े नहीं बताई जाएगी, तो जान रहें, थर्ड लिस्ट का रोटिस है, आने वाले समय में जो भी अपडेट होंगी, चैनल के मादम से मिलती रहेंगी, जुड़े रहेंगी, कितने नंबर तक हैं, पर आ गया विद्यार्त आज़ें में, जो कितने नंबर तक उसका अलोटमैंट हो चुगा है, क्योंकि इसमें कभी भी बी आसा नहीं होता है, कि सभी विद्यार्त के समान नंबर पर अलोटमैंट हो जाए, ऐसा पूसिبل नहीं, किसी ने नो 강्री करना है जिससे बाकी विद्याट के को पता चल जाएगे कि इस कैटेगरी की यहां पर इतने नमरों पर अलोट हुआ है तो बाकी विद्याट के भी उसको देख पाएंगे तो आने वाले समय में ऐसे अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन प्रेस करें करेंगे मिल कुमारी क आने घिंडा की विजाएंगे फारैंगे झाला करेंगे यहां तो इंदियान.